question number two में क्या दिया है अतुल borrowed a sum of 12,000 and agreed to repay it by paying Rs.4800 at the end of first year and Rs.9240 at the end of second year what is the rate of compound interest compounded annual तो देखिए T equal to 0 मतलब कि जब पैसे लिए अतुल ने total कितना लिया था 12,000 फिर first year के end में इसने 4800 pay कर दिया यह 4800 paid है अगर paid नहीं होता तो second year का जो starting है and first year का end दोनों में amount same रहता है कहने का मतलब first year के end में जो amount है वो second year के starting का principle हो जाता लेकिन ऐसा है नहीं फिर second year के end में इसने 9240 rupees pay किया और पूरा का पूरा loan क्या हो गया है वह आपका है मतलब adjust होके तो हमें बताना है rate of interest क्या था इसका एक method क्या हो सकता है कि हम option का help है अच्छा अगर आप 9 to 40 को ध्यान से देखोगे यह 11 का multiple है तो हम सोचेंगे कुछ 11 वाला देख लेते हैं न तो जैसे 10% पर focus करो अगर R का value 10% है इसका मतलब 1 by 10 मतलब कि अगर principle 10 है तो amount एगार होना चाहिए इसका यूज करके देखते हैं question हो रहा है कि नहीं हो रहा है अच्छा एक हम एक और method देखेंगे जिसमें अगर आप guess ना कर पाए फिर भी चाहिए तो t2 second year के end में अगर amount 9 to 4 0 है मतलब कि 11 का value है 9 to 4 0 तो second year के starting में जो principle होगा और तो 10 होगा इस 10 का value क्या होगा देख लेते हैं तो 11 से कितने बार में जा रहा है 1188 84 44 840 करके जा रहा है तो 10 का value होगे 8400 कहने का मतलब कि जो second year के starting में प्रिंसिपल होता है वो होता 840 भी अगर इसने 4800 पे नहीं किया होता है तो second year के starting का principle है और first year के end का amount दो सेम होता है लेकिन ऐसा है नहीं 4800 पे किया है अगर पे किया है तो दोनों add करके first year के end का amount निकलना परेगा add कि जी जीरो जीरो आठ चार बारह बारह है तेरह फिर first year के लिए 10 and 11 क्या अगर 11 का value 132 है मतलब एक का value कितना हो गया 1200 तो क्या 10 का value इतना आ रहा है 12,000 अंसर एक या रहा है तो सही है option one हो गया no problem अभी हम आते है method 2-2 method 2 क्यों अगर आप guess ना कर पाय तो same story लिखेंगे t equal to 0, t equal to 1 and यहाँ पर है t equal to 2 t equal to 2 में कितना है 9240 और यहाँ पर है 12,000 माल लेते हैं कि rate कुछ है और rate के करन जो multiplying factor आ रहा है multiplying factor जैसे यहाँ पर हो गया 11 by 10 11 by 10 अगर principle में multiply तेंगे तो सीधे का सीधे amount आ जाएगा तो इसका multiplying factor हमने माल लिया है P तो first year के end में amount हो जाटा 12,000 पी लेकिन इसने 4800 पे कर दे है 9 प्राइब अगर second year के end में amount आपका 9 to 40 है तो second year के starting में principle कितना होता 9 to 40 by P तभी तो P से multiply करके 9 to 40 आ रहा है अब next बात किया है कि यह दोनों सेम होता है 12,000 पी है 9 to 40 by P अगर उसने 4800 पे नहीं किया है उसने पे किया है तो सिनारियो ऐसा होगा कि 12,000 पी में से 4800 अगर हमने माइनस किया है तब जाके 9 to 40 by P बचे एक 0 से 0 जीरो गया और कट रहा है किया चलिए पहले simplify कर लेते 1200 पी स्क्वाइर माइनस 480 पी माइनस 924 इक्वल टो 0 बारह से कट रहा है 12 से 100 बार में गया 40 टाइमस और 77 टाइमस तो अपने पास आगया है 100 पी स्क्वाइर माइनस 40 पी माइनस 77 इक्वल टो 0 जो की है 77 अच्छा हाँ ठिक ठेख तो यह 100 पी स्क्वाइर माइनस 110 पी प्लस 70 पी माइनस 77 क्या हो गया 0 तो यहां से जो आ रहा है यहां आ जाएगा 10 पी प्लस 7 और दूसरा जाएगा 10 पी माइनस 11 इक्वल टो 0 तो जो पी का फेलू माइनस 7 बाइ 10 यह तो हो नहीं सकता है, तो बचा क्या 11 by 10, अगर P का value 11 by 10 है, तो फिर R कितना होगा, हिंस R equal to 10%, तो उमीद है आपको दोनों मेतर समझ में आगया होगा, अगर पहला मेतर गेस कर पाए, तो भूँत अच्छी बात उससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता, नहीं तो सिकन मेतर तो है, उमीद है ये clear हो गया है, तो फिर मिलते हैं, अगले वीडियो में एक नए question के साथ,